हरसिद्धि विधानसभा क्षेत्र, विधानसभा क्षेत्र संख्या 13, जिला पूर्वी चंपारण। और हम यहाँ चुनावी इतिहास की बात कर रहे हैं बिहार चुनाव 2020 को लेकर। ये है satta vimarsh की खास पेशकश। हरसिद्धि विधानसभा क्षेत्र की डेमोग्राफी को समझ लेते हैं। ये एससी के अंतर्गत आता है, यानी रिजर्व सीट है। विधानसभा का गठन 1951 में हुआ। जिला है पूर्वी चंपारण, लोकसभा क्षेत्र भी है पूर्वी चंपारण। 2011 की जनगणना के मुताबिक कुल जनसंख्या है चार लाख दो हजार नौ सौ सत्रह, शहरी जनसंख्या है शून्य फीसदी, ग्रामीण जनसंख्या सौ फीसदी, अनुसूचित जाति सोलह दशमलव एक आठ फीसदी और अनुसूचित जनजाति शून्य दशमलव एक तीन फीसदी। स्क्रीन पर अब दिख रहा है 2000 का चुनावी परिणाम। उस समय कुल मतदाताओं की संख्या थी एक लाख पचहत्तर हजार चार सौ छियालीस, कुल मतदान हुआ इकहत्तर प्रतिशत। जीते हुए कैंडिडेट महेश्वर सिंह एसएपी के, उन्हें वोट मिले साठ हजार तीन सौ तिरसठ यानी 48.93%। हारे हुए कैंडिडेट अवधेश कुशवाहा राजद से, इन्हें वोट मिले सैंतालीस हजार छः सौ पैंतालीस यानी अड़तीस दशमलव छः दो प्रतिशत। जीत का अंतर बारह हजार सात सौ अट्ठारह यानी ten point three one percent. फरवरी 2005 का चुनावी नतीजा आपके सामने है। तब कुल मतदाता थे एक लाख अंठानवे हजार एक सौ छप्पन, कुल मतदान हुआ सैंतालीस फीसदी। जीते हुए कैंडिडेट अवधेश कुशवाहा लोजपा से, वोट इन्हें मिले छत्तीस हजार सात सौ पचपन यानी 38.68%। हारे हुए महेश्वर सिंह जेडीयू यानी जदयू से, इन्हें वोट मिले अट्ठाईस हजार सात सौ इक्यानवे यानी थर्टी दशमलव थ्री ज़ीरो परसेंट और जीत का अंतर सात हजार नौ सौ चौंसठ यानी एट पॉइंट थ्री एट परसेंट। हम जानते ही हैं कि 2005 में दो चुनाव हुए थे। अभी हमने फरवरी का देखा, अब स्क्रीन पर है अक्टूबर 2005 का परिणाम। कुल मतदाता एक लाख पंचानवे हजार पाँच सौ अंठानवे, कुल मतदान उनचास फीसदी। जीते हुए कैंडिडेट महेश्वर सिंह लोजपा से, इन्हें वोट मिले पैंतीस हजार आठ सौ ग्यारह यानी thirty seven point zero one percent. हारे हुए अवधेश कुशवाहा जदयू से, इन्हें वोट मिले पैंतीस हजार सात सौ तीन यानी छत्तीस दशमलव नौ शून्य प्रतिशत। जीत का अंतर एक सौ आठ यानी शून्य दशमलव एक एक फीसदी।
2010 के चुनाव परिणाम, कुल मतदाता एक लाख सत्तासी हजार नवासी, कुल मतदान चौवन फीसदी, जीते हुए कैंडिडेट कृष्ण नंदन पासवान भाजपा से, इन्हें वोट मिले अड़तालीस हजार एक सौ तीस यानी 46.87%। हारे हुए सतीश पासवान राजद से, इन्हें वोट मिले 30,066 यानी 29.28%। जीत का अंतर अट्ठारह हज़ार चौंसठ यानी 17.59%। ये था 2010 का चुनावी परिणाम। अब हम आ गए हैं 2015 के चुनावी नतीजों पर। कुल मतदाता दो लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ सैंतीस, कुल मतदान चौंसठ फीसदी, जीते हुए राजेंद्र कुमार राजद से, इन्हें वोट मिले पचहत्तर हज़ार दो सौ तीन यानी 49.87%। हारे हुए कृष्णनंदन पासवान भाजपा से, इन्हें वोट मिले चौंसठ हज़ार नौ सौ छत्तीस यानी 43.07%। जीत का अंतर 10,267 यानी 6.8%। तो ये है हरसिद्धि का चुनावी इतिहास जो आपकी स्क्रीन पर है। हम आ, यानी satta vimarsh ऐसी ही कोशिश कई दिनों से लगातार कर रहा है, आगे भी हम जारी रखेंगे। आपको अपने विधानसभा क्षेत्र के बारे में बताएंगे। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 की ये बात हो रही है। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते और सुनते रहिए satta vimarsh.